Hello friends, welcome to my channel Monika cooking special. तो आज हम बना रहे हैं तीन डिफरेंट टाइप के आलू के पराठे, जो तीनों ही टेस्ट में अलग पर टेस्ट में एक से बढ़कर एक हैं। सबसे पहले हम डो प्रिपेयर करेंगे। इसके लिए हम एक कप गेहूँ का आटा लेंगे, उसे छलनी से छान लेंगे, फिर उसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे और थोड़ा सा घी या तेल का मोयन डालेंगे और अच्छे से एक सॉफ्ट डो हम नीट कर लेंगे। तो हमारा डो तैयार है। अब इसे हम कवर करके 15 से 20 मिनट के लिए अलग रख देंगे। अब हम फिलिंग तैयार करते हैं। तो सबसे पहले हमने एक बॉयल पटेटो लिया है, इसे अच्छे से हम मैश कर लेंगे। अब इसमें हम वन फोर चम्मच नमक ऐड करेंगे। अब हम इसमें भुना हुआ जीरा डालेंगे आधा चम्मच और लाल मिर्ची का पाउडर डालेंगे आधा चम्मच। इसके बाद इसमें हम जीरा वन पाउडर डालेंगे। आप चाहे तो आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं, आधा चम्मच। और कुछ बारीक कटी हुई प्याज डालेंगे। अब इसमें हम आधा चम्मच के करीब रिफाइंड ऑयल डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये हो गई हमारी फर्स्ट आलू की स्टफिंग तैयार। अब हमने जो आटा रखा था उसे लेंगे, उसकी दो छोटे-छोटे हम पेड़े बनाएंगे। अब इन पेड़ों को हम इक्वल साइज़ के सर्कल में बेल लेंगे। कोशिश करेंगे कि दोनों जो सर्कल हैं वो सेम साइज़ के हों। तो इसे हम आटे से डस्ट करके अच्छे से दो इक्वल साइज़ के सर्कल बेल लेंगे। तो देखिए हमारा दूसरा सर्कल भी तैयार है। अब इसके बीच में हम पटेटो की फिलिंग रखेंगे और दूसरा जो हमारा सर्कल हमने बेल कर रखा था उसे इसके ऊपर अच्छे से लगा देंगे और किनारों को दबा लेंगे। अब इस पर हम सूखा आटा डस्ट करेंगे और एक पराठा बेल लेंगे। को गरम करेंगे। हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पर पराठे को सेकना है। इसके बाद जैसे ही वो थोड़ा सा सिक जाए तो हम पराठे को फ्लिप कर लेंगे। और अब दोनों साइड्स पर हम ऑयल या घी आपको जो यूज़ करना है आप यूज़ कर सकते हैं, उसका यूज़ करके क्रिस्पी ब्राउन होने तक हम उसे सेक लेंगे। तो हमारा फर्स्ट आलू का पराठा तैयार है। तो चलिए अब हम नेक्स्ट पटेटो फिलिंग बनाते हैं। ये हम एक बॉयल पटेटो लेंगे, उसे अच्छे से मैश कर लेंगे। अब इसमें एक चौथाई चम्मच नमक ऐड करेंगे, आधा चम्मच चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे और थोड़ी सी पिज़्ज़ा सीजनिंग ऐड करेंगे। अब हम इसमें चीज़ ऐड करेंगे। चीज़ को आप चॉप करके या ग्रेट करके कैसे भी ऐड कर सकते हैं। अब इसे अच्छे से मिला लेंगे और हमारी सेकंड पटेटो स्टफिंग तैयार है। अब हम आटे की एक मीडियम साइज़ की बॉल बनाएंगे। इसे हम फ्लोर से डस्ट करके पाँच से छः इंच डायमीटर का एक सर्कल रोल कर लेंगे। अब इस सर्कल के सेंटर में हम पटेटो फिलिंग रखेंगे। अब इस सर्कल की किनारों को पकड़कर उसकी प्लीट्स बनाकर बीच में जॉइन कर देंगे। अब इस पेड़े को हम फ्लोर से डस्ट कर लेंगे और हाथों से अच्छे से फ्लैटन करेंगे, जिससे कि स्टफिंग जो है वो सारी साइड्स में अच्छे से स्प्रेड हो जाएगी। अब हमारा पराठा तैयार है। अब हम तवा को गर्म करके हमारे पराठे को मीडियम टू हाई फ्लेम पर अच्छे से सेक लेंगे। सेकने के लिए आप ऑयल या घी किसी का भी यूज़ कर सकते हैं। इसे हम गोल्डन क्रिस्प होने तक अच्छे से सेक लेंगे तो हमारा पराठा तैयार है सर्व करने के लिए। तो चलिए अब हम नेक्स्ट पटेटो स्टफिंग तैयार करते हैं। इसके लिए एक बॉयल पटेटो लेंगे, उसे अच्छे से मैश कर लेंगे। अब इसमें हम एक चौथाई चम्मच नमक ऐड करेंगे। एक से दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे और हम इसमें थोड़ा सा पनीर क्रम्बल या ग्रेट करके ऐड करेंगे। अब हम इसमें आधा चम्मच चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें आधा आधा नींबू अच्छे से स्क्वीज़ कर लेंगे और इस स्टफिंग को फिर से मिक्स करके रेडी कर लेंगे। अब हम आटे की एक मीडियम साइज़ की बॉल बनाएँगे। उसे सूखे आटे से डस्ट करके हम एक सर्कल बना लेंगे और इस पराठे को हमें वैसे ही रोल करना है जैसे हमने हमारे लास्ट पराठे को रोल किया था। रोल करने के बाद इसे हम तवा गरम करके मीडियम टू हाई फ्लेम पर दोनों साइड से क्रिस्पी गोल्डन होने तक सेक लेंगे। तो हमारा पराठा तैयार है। Thank you for watching.